Hello friends, study with smartness में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Computer से संबंधित क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है, Computer के कार्य करने का सिद्धांत क्या कहलाता है? Computer के कार्य करने का सिद्धांत क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा डी। Computer के कार्य करने का सिद्धांत कहलाता है उपरोक्त में से तीनों, क्योंकि Computer इनपुट भी लेता है, आउटपुट भी देता है और प्रोसेस भी करता है, इसलिए इसके ये तीनों कार्य कहला जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले इसकी डिटेल देख लेते हैं। Computer वह युक्ति है जो इनपुट के रूप में डाटा को प्राप्त करता है, उसका विश्लेषण करता है तथा परिणामों को आउटपुट के रूप में देता है, इसलिए Computer के तीनों कार्य हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू का मुख्य घटक कौन सा है? सीपीयू का मुख्य घटक कौन सा है? तो इसका आंसर होगा डी। तो इसका आंसर होगा उपरोक्त में से तीनों। Control unit, arithmetic logic unit, primary memory, ये सभी सीपीयू के मुख्य घटक होते हैं। इसकी डिटेल में जान जानेंगे। सीपीयू को Computer का हृदय या मस्तिष्क कहा जाता है। यह control unit, arithmetic logic unit तथा प्राइमरी मेमोरी से मिलकर बना हुआ है। सीपीयू आपका तीनों से मिलकर बना हुआ है, इसलिए सीपीयू को Computer का हृदय या मस्तिष्क भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Computer का मस्तिष्क कहलाता है। Computer का मस्तिष्क कहलाता है, इसका आंसर होगा सीपीयू। सीपीयू Computer का मस्तिष्क कहलाता है। सीपीयू Computer के सभी क्रियाकलापों को नियंत्रित करता है तथा अन्य उपकरणों को निर्देश देता है, अतः इसे Computer का मस्तिष्क भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सीपीयू के कार्य। सीपीयू के कार्य कौन से हैं? इनपुट व आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करना, डाटा को तत्काल एक रूप से दूसरे रूप में बदलना, निर्देश को पढ़ना, आदेश देना या उपरोक्त में से सभी। तो इसका आंसर होगा डी, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी सीपीयू के कार्य में आ जाते हैं, जैसे कि इनपुट व आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करता है, डाटा को तत्काल एक रूप से दूसरे रूप में बदलता है, निर्देश को पढ़ता एवं आदेश देता है तथा ये सभी कार्यों को करता है।
यहाँ आप देख सकते हैं सीपीयू अर्थात इसका फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। इनपुट व आउटपुट डिवाइस को नियंत्रित करता है, डाटा के परिणामों को तत्काल स्टोर कर लेता है तथा निर्देशों के अनुसार डाटा का विश्लेषण करता है एवं आदेश देता है। ये सभी सीपीयू के कार्य में आ जाते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, कंप्यूटर के संदर्भ में एएलयू का क्या तात्पर्य है। कंप्यूटर के संदर्भ में एएलयू का क्या तात्पर्य है? तो इसका सही आंसर होगा बी, अर्थात arithmetic logic unit. Arithmetic logic unit का संक्षिप्त रूप है। एएलयू का संक्षिप्त रूप है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जो कंप्यूटर के प्रोसेसर में रहता है तथा मूलभूत घटनाएं जैसे जोड़, घटाव, गुणा, भाग, कुछ अन्य लॉजिकल कार्य जैसे कि ये बराबर है या बराबर नहीं है, कम है, अधिक है, ये सभी कार्य को करता है एएलयू।